असलाम लाइकूम तो आज स्टूरंट्स वेलकम तो दा चैनल नुमान एंज जोहेब टूटोरियल्स आज हम इस लेक्टर में टाइप साफ वेक्टर कंटीनू करेंगे तो सेकंड टाइप है वेक्टर का पोजिशन वेक्टर किसको कहते हैं पोजिशन वेक्टर को कहते हैं पोजिशन वेक्टर को कहते हैं पोजिशन वेक्टर that is called position vector position vector को show करते हैं small r से तो इसको हम लिखेंगे किसे in terms of the rectangular components या coordinates में तो लिखेंगे x उसका coordinate unit vector i plus y coordinate unit vector j plus z coordinate unit vector k that is a representation of a position vector in terms of their unit vectors उसके बाद हम अगर position vector का magnitude find करना चाहें याने distance find करना चाहें origin से p तक o से लेकर p तक कितना है distance तो हम कैसे find out करेंगे तो हम इसके लिए हम इसका magnitude कैसे find करते हैं इसका x square करेंगे plus y square plus z square so that is the formula to find the magnitude of that position vector अब यहाँ पर हम देखेंगे position vector between two points याने 3D system या 2D system में अगर दो points हैं जैसे के यहाँ पर इस figure में आप देख सकते हैं कि हमारे पास दो position vector हैं एक r a है यहाँ पर कोई a point है यहाँ पर कोई b point है तो r a vector भी है और r b vector भी है तो अब इन दोनों vectors के बीच में याने a and b point के बीच में जो vector होगा इसको बोलेंगे position vector between two points या displacement vector तो यह कैसे find करेंगे अब यह आपको देखना है कि हम कहां से कहां तक displacement find कर रहे है याने अगर a point के coordinates x a y a z a है और b के x b y b z b हैं तो हम b point से a point तक आ रहे हैं जैसे यहाँ पर हमें given है तो initial point यहाँ पर हमारा b है और final point हमारा a है तो क्या करेंगे यह displacement find करने के लिए जिसको हम r b a कह रहे हैं final point से initial points minus करेंगे याने final vector है ra इस ra से minus करेंगे r b तो हमें क्या मिल जाएगा r b a मिल जाएगा displacement vector between a and b जैसे यहाँ पर भी फार्मोल लिखा हुआ है r b a is equal to ra minus r b ra के हमने value पुट किये हैं और इसके बाद r b के negative किये हैं तो याने इस x component से x component minus करना है y से y minus करना है और z से z component minus करना है उसके बाद हमें वो vector मिल जाएगा between the two points और उसके बाद यहाँ पर लिखा हुआ है negative r a b इसका मकसद क्या है इसका मतलब है कि जो position vector आपको b से a तक मिल राए उसको हम अगर r b a कह रहे हैं और अगर हमें a to b vector चाहिए position vector तो वो हम शो करेंगे r a b से और उसका value आएगा जो r b आया था उसका negative आएगा यानि उनका value सेम आएगा लेकिन आएगा negative ठीक है तो इसका मकसद क्या है कि यो position vector से a to b या b to a वो दोनों magnitude में equal होंगे लेकिन उनका direction opposite होगा तो यहां पर भी position vector between the two points p1 से लेकर p2 तक show किया गया है अगर यहां पर हम कोई एक numerical कर दे ऐसे suppose हम लिख रहे हैं p1 के जो values है वो हैं 2,1,5 यह p1 के value है और p2 के जो values है से suppose यहां पर 4,2,1 यहां पर हमें p2 के value है तो हम p1 जो point है इसका position vector है r1 ठीक है और p2 का position vector है r2 तो अगर हमें p1 to p2 find करना है displacement delta r find करना है p1 से p2 तक तो delta r का value क्या लिखेंगे final vector याने r2 से minus करेंगे r1 ठीक है तो अब यहां पर r2 से r1 minus करेंगे याने r2 का x component है 4 r1 का x component है 2 तो 4 से 2 minus करेंगे answer आएगा 2 unit vector i उसके बाद यहां पर 2 है 2 minus 1 करेंगे तो कितना आएगा याने plus का आएगा unit vector j 1 लिख सकते हैं लेकिन understood है उसके बाद यहां पर 1 है यहां पर 5 है 1 minus 5 answer आएगा negative 4 unit vector k यह हमें मिल गया position vector p1 से लेकर p2 तक ठीक है अगर इसका magnitude आपको चाहिए तो क्या करेंगे magnitude के लिए हम delta r का magnitude लेंगे under radical हर component का square करेंगे 2 का square हो जाएगा 4 plus 1 का square है 1 plus 4 का square है 16 16 तो 16 प्लस 1 17 प्लस 4 21 यहां अन्डर इडिकर 21 इस अ magnitude of the position vector between the two points p1 and p2 इस तरह से आप find कर सकते हैं magnitude and the position vector in vector form अब आपके लिए assignment है जिसका आप answer हमें कमेंट करेंगे comment box में तो question सुनी है suppose in a rectangular coordinate system a vector a has its tail at the point p जिसका coordinates है negative 2 comma negative 3 and its tip at the point q coordinates है 3 comma 9 determine the distance between the two points अब आपको given है p and q points यहां पर diagram भी बना हुआ है तो p point के coordinates negative 2 negative 3 और q point के coordinate है 3 comma 9 आपको क्या करना है आपको इन दो points के बीट में यह जो p q यह distance है आपको यह distance बताना है कितना होगा ठीक है तो जरूर आप comment में अपना answer बताईएगा अब आप आगे third type है vector का null vector null vector या zero vector किसको कहते हैं it is a vector whose magnitude is zero or nothing and has no any particular direction if two vectors a and b are equal then their difference a minus b is defined as zero vector or null vector and denoted by O इसके उपर arrow लगाएंगे यानि अगर two vectors हैं हमारे पास a and b और दोनों ही equal हैं बिलकुल यानि magnitude भी बराबर है direction भी equal है तो यानि यह दो vectors अगर equal हैं तो इनकी अगर हम subtraction करेंगे तो हमें result क्या मिलेगा 0 मिलेगा से suppose यहाँ पर हमें a vector है two units और b vector भी है two units इस direction में तो यानि दोनों ही equal हैं तो आप इनकी subtraction करेंगे a vector along the x axis a vector लेंगे ठीके और उसके बाद हम negative b vector उसके अप और direction मिलेंगे तो यहाँ पर हमें result क्या मिला result हमें null मिला याने 0 मिला ठीके तो इस तरह से आप याने null vector को define कर सकते the 0 vector is a vector of 0 magnitude having no specific direction and its initial and terminal points are coincident ठीके यह भी एक point है कि null vector की initial and terminal points हैं वो coincide करती हैं एक ही point पर अब उसकी यह properties हैं properties हैं कि additive property है a plus null vector याने किसी भी vector में हम add करेंगे null vector तो हमें answer वो vector ही आएगा क्योंकि null vector हम मतलब कुछ भी add नहीं करें तो vector same ही मिलेगा a vector similarly second property क्या है second property है कि अगर हम किसी भी number को null vector के साथ multiply करें तो हमें answer मिलेगा null vector कोई भी number है in इसको multiply करेंगे null vector से तो null vector का magnitude 0 है तो 0 से किसी को भी multiply करते है number को तो हमें answer क्या आता है 0 आता है यानि null vector आएगा तो यहाँ पर third property है कि null vector को अगर हम multiply करें किसी वेक्टर के साथ तो भी हमें क्या मिलेगा null vector मिलेगा तो इस तरह से अब आते हैं number fourth one जो type है free vector a vector which can be displaced or shifted parallel to itself यानि वो vector जिसको हम उसके parallel shift या displaced कर सकें और वो vector जो है वो initial उसकी initial point origin पर लाए ना करें ठीके यानि इसको हम non localized vector भी कहते हैं जैसे यहाँ पर आप देख रहे हैं किस plane में कोई vector है a तो इसकी initial point origin पर नहीं है मतलब यह free है हम इसको freely shift कर सकते हैं उसके parallel without changing its magnitude or direction तो इसको बोलते हैं free vector and every vector is free vector mostly जो भी हम लेते हैं a vector b vector c vector force है कोई translational velocity यह body की तो यह क्या हैं यह सारे free vectors हैं अब यहाँ पर chapter number 2 की थोरी summary यहाँ पर कर लेते हैं कि हमने इस chapter में previous videos में जो जो किया है जैसे कि हमने firstly scalars and vectors की definition पड़ी थी इसका difference क्या है उसके कुछ examples हमने पड़े थे scalars and vector के वो भी हमने कर ली है और उसके बाद हम vectors के types जो डिसकस किये थे previous video में याने equal vectors क्या होते हैं जिनका magnitude and direction same होता है और उसके बाद negative alpha vector क्या होता है याने अगर हम किसी vector को बिल्कुल भी reverse कर दें 180 degree पर तो वो negative alpha vector बन जाता है जैसे यहाँ पर example भी है और उसके बाद modulus of a vector याने vector का magnitude कैसे निकालते हैं तो magnitude निकालने के लिए हमने फार्मूला पड़ा under radical करके हर component का square करके sum करके उसका under radical find करेंगे mode of vector के जिसको कहते हैं उसके बाद है unit vector तो unit vector है जिसका magnitude 1 होता है और उसका ये फार्मूला है के vector upon its magnitude और उसके बाद हमने अभी discuss किया zero और null vector जिसका magnitude नहीं होता याने zero होता है और arbitrary direction याने कोई भी particular direction नहीं होता ठीक है उसके बाद यहां पर कुछ examples है null vector के जैसे के the position vector of an object at the origin is zero याने जो position vector होता है वो start ही origin से होता है तो कोई भी body origin पर खड़ी है से suppose तो उसका position vector क्या आएगा zero आएगा क्योंके body origin पर ही है और उसके बाद second example है the velocity of an object at rest is zero याने अगर कोई body rest में है याने move नहीं कर रही है तो उसकी velocity का magnitude zero है तो हम इस vector को null vector कहेंगे उसके बाद third example क्या है the acceleration of an object moving with uniform velocity is also zero vector याने अगर कोई body uniform velocity के साथ move कर रही है तो हमें पताए there is no change in velocity there is no acceleration तो acceleration अगर हम vector form में लिकनी है तो हम क्या कहेंगे वो null vector है या zero vector है ठीके उसके बाद हमने addition of vectors भी पढ़ रखा है graphical method जिसमें हमने head to tail rule method पढ़ा था laugh triangle पढ़ा था laugh program डिसकस किया था ठीके अब यहाँ पर यह जो diagram figure है इसमें आपको different types of vector नदर आएंगे तक्रीबन हमने सारे डिसकस कर ली है parallel vectors है और उसके बाद equal vectors है negative vector है उसके बाद null vector है equal vector है unit vector है और position vector यह सारे types है vector के जो आप यहाँ से इनको learn कर सकते है definitions को याद करेंगे उसके बाद हमने resolution of vector ठीके उसको भी discuss किया था एक वीडियो में resolution in composition के the process of the splitting of vector into its rectangular components तो उनके components के formula हम ले थे x बराबर a cos theta a y is equal a sin theta और a का magnitude का formula composition में पढ़ा था और उसका direction कैसे find करते हैं यह भी पढ़ा था उसके बाद हमने discuss किया था vector in space या in three dimensions तो उसका जो direction cosine से उनके formula भी हमने पढ़ रखे हैं इसके बाद हम graphical method का जो second method था program love vector edition वो भी हमने पढ़ा है बाकी हमें आगे discuss करने है sign law and cosign law ठीक है वो हम इंशाला नेक्स वीडियो में देखेंगे तब तक के लिए अपना ख्यार रखें अलाह आफिस थैंक यू